इसमें यहाँ से लेके यहाँ तक लंबी पाइप लगी हुई है, टैंक इसका यहाँ पे दिया हुआ है। गैस चार्ज सस्पेंशन देते हैं और इसके लिए अलग से बनाया गया ये स्लॉट। जबकि देखोगे पहले से यहाँ से में क्या रहता है कि आप उसको थोड़ा सा, उसमें आपको थोड़ा अलग साउंड मिलेगा इंजन का।
activa बना हुआ है स्लॉट।
मतलब आप हेलो एवरीवन, ये है Jupiter की 125cc bs6 model जो अभी रिसेंट में लॉन्च हुआ है। आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि इसमें क्या-क्या problems है। मेजरली इसमें पाँच छः प्रॉब्लम तो मैं आपको ऐसे बताऊंगा जो आप खुद फेस करोगे, ऐसा नहीं है कि मैंने ऐसे बना के बता रहा हूँ problems. तो अभी मैं दिखा देता हूँ ये गाड़ी मेरी कितनी चली है। तो इसकी ओडो रीडिंग है, एक सेकेंड, 1500, 1500 किलोमीटर है, 1600 के अप्रॉक्स चली है ये बाइक, ये scooty है। और मुझे इसको लिए दो महीने होने जा रहे हैं, ठीक है। तो सबसे आपका टाइम ना लेते हुए आगे हम बताते हैं इसमें क्या प्रॉब्लम है सबसे बड़ी। तो पहली प्रॉब्लम ये है कि इसका फ्यूल टैंक आगे है। तो आप बोलोगे इसमें प्रॉब्लम क्या है, तो अच्छी बात है, डिग्गी नहीं खोलना पड़ेगा। हाँ तो सुन लीजिए थोड़ी सी बात। आगे होने की वजह से क्या है, रुकिए मैं आपको दिखाता हूँ क्या प्रॉब्लम है इसमें। ये ऐसे लॉक करके उधर घुमाने पे खुलता है, ठीक है। इसमें यहाँ से लेके यहाँ तक लंबी पाइप लगी हुई है, टैंक इसका यहाँ पे दिया हुआ है। तो जब भी मैं पेट्रोल भरवाता हूँ तो इतना प्रेशर रहता है कि यहाँ से पूरा गाज भर जाता है और पेट्रोल बाहर आने लगता है। और ये प्रॉब्लम पीछे जब टैंक था तब नहीं होता था, क्योंकि डायरेक्ट टैंक पेट्रोल से डायरेक्ट जाता था टैंक में पाइप के थ्रू। तो अब बात कर लेते हैं दूसरी प्रॉब्लम के बारे में। आ, दूसरी प्रॉब्लम भी ऐसी है कि बहुत इरिटेटिंग प्रॉब्लम है वह, इतना इरिटेट हो जाओगे उससे कि क्या बताऊँ। ये प्रॉब्लम ऐसी है कि सिंगल राइडर चलता है, इतनी लंबी सीट है, बहुत मज़ा आता है देखने में। जब सिंगल राइडर चलता है इस पर तो वो प्रॉब्लम नहीं आती है। जब डबल लोग बैठते हैं तो होता क्या है कि इसका जो ग्राउंड क्लियरेंस है, यहाँ से दिखाते हैं मैं आपको, जो ग्राउंड क्लियरेंस है इसका, ये जो स्टैंड है, ठीक है, इसका ये वाला पोर्शन अभी जब ये ऊपर जाएगा तो ये यहाँ आता है, ये नीचे इस पर हर बार क्या होगा, हर छोटे छोटे गड्ढे पे ये लड़ेगा नीचे, धाड़ धाड़ धाड़, हर गड्ढे में लड़ता है ये। अब इसकी प्रॉब्लम क्या हो सकती है, ये प्रॉब्लम क्यों आती है, देखो इसमें देते हैं गैस चार्ज सस्पेंशन, ये देता है गैस चार्ज सस्पेंशन देते हैं, और इसके लिए अलग से बनाया गया ये स्लॉट। जबकि देखोगे पहले से यहाँ से बना हुआ है स्लॉट, यहाँ पे पहले कंपनी देती थी, लेकिन क्या मार्केटिंग की वजह से उन्होंने क्या सोचा कि अचानक इसको बाद में अलग से लगाया है। अब इससे यही प्रॉब्लम होती है कि ग्राउंड क्लियरेंस गाड़ी की कम हो गई है, वो नीचे वो हर जगह वो लड़ता रहता है अगर दो लोग बैठे हैं तो, या स्पीड में जा रहे हैं तो। तो ये हो गई दूसरी प्रॉब्लम। तीसरी प्रॉब्लम ये है इनकी कि इनका इंजन जो है बिल्कुल बकवास समझ लो, बकवास जैसा है। बकवास इन द सेंस कि मतलब उसमें वो स्मूथनेस नहीं मिलती यार। जब भी पिकअप लेने जाओगे तो गड़गड़ गड़गड़ ऐसी आवाज़ करती है इंजन। मतलब activa का इंजन होता है बिल्कुल रिफाइंड स्मूथ चलता है। हाँ, इसमें वाइब्रेशंस का मैं ये भी ये बात मैं एक्सेप्ट कर रहा हूँ, अगर आप थर्टी फोर्टी की स्पीड पे आ जाएंगे, कांस्टेंट चलेंगे तो बिल्कुल इंजन पता नहीं चलेगा, इंजन नॉइस भी बहुत कम है। लेकिन activa में क्या रहता है कि आप उसको थोड़ा सा, उसमें आपको थोड़ा अलग साउंड मिलेगा इंजन का, मतलब आप पूरा वैसे लगेगा इंजन स्ट्रेस नहीं, इसमें ऐसा लगता है पिकअप लेते टाइम लगता है कि बहुत बहुत मेहनत कर रहा है, बहुत ज़बरदस्ती मेहनत कराई जा रही है इससे। तो इंजन के मामले में ये बहुत अच्छी नहीं है। और उसके बाद और जो इसमें इशू आता है वो है इसका इंजन में पड़ने वाला इंजन ऑयल कैपेसिटी, ठीक है। इसमें पड़ता है सेवन हंड्रेड एम एल मोबिल, ठीक है। अब सात सौ एम एल मैं दिखा देता हूँ कहाँ लिखा हुआ है इसमें, देखो यहाँ पे लिखा होगा सेवन हंड्रेड एम एल, ठीक है, ये देखो यहाँ पे। तो ये, ये चीज़ है कि मार्केट में आपको कहीं भी अभी कोई पैकेट बना ही नहीं है जिसमें सात सौ एम एल है। नाइन हंड्रेड एम एल मिलता है आपको, वन लीटर मिल जाएगा, बारह सौ एम एल मिल जाएगा, डेढ़ लीटर मिलेगा, दो लीटर मिलेगा, लेकिन सात सौ एम एल नहीं मिलता है। तो मतलब आपको हमेशा <laughs> अरे ये सोचोगे एजेंसी में मिलेगा, एजेंसी में भी नहीं मिलता भाई। एजेंसी वाले भी नौ सौ एम एल वाला ही डालते हैं, दो सौ एम एल पकड़ा देते हैं घर ले जाने के लिए। तो ये प्रॉब्लम है इसमें। और कितनी प्रॉब्लम हो गई, चार हो गई। अब मैं आपको बताता हूँ इसमें और क्या प्रॉब्लम मैंने फेस की है अभी तक। हाँ, अब जो प्रॉब्लम मैं बताने वाला हूँ वो बहुत ही गजब की प्रॉब्लम है, वो तो फिट एंड फिनिश से रिलेटेड है। अब मैं बताता हूँ क्या प्रॉब्लम है। ये जो इसका पेंट है, ठीक है, बहुत अच्छा कलर दिख रहा है ऐसे वगैरह साइन, ठीक है, लेकिन इसमें जो है ना वो क्या बोलते हैं, कंसिस्टेंसी नहीं है पेंट में। कैसी कंसिस्टेंसी, क्या मतलब कहने का मेरा ये मतलब है कि ये जो पार्ट है कहीं कहीं आपको दिखेगा बहुत लाइट है और कहीं कहीं दिखेगा बहुत डार्क है। ये रिफ्लेक्शन की वजह से कैमरे में दिख रहा है, लेकिन एक्चुअल में आप ध्यान से देखोगे तो आपको दिखेगा जहाँ जहाँ एजेस हैं वहाँ वहाँ पेंट बहुत लाइट है, मतलब ऐसा लग रहा है कि स्प्रे किया गया है और ये एजेस पे लाइट है। और जहाँ पे पोर्शन ऐसे हैं कि मैं दिखा रहा हूँ, ये वाले पोर्शन देखो, यहाँ पे, यहाँ पे लग रहा है पेंट की एक्स्ट्रा लेयरिंग जम गई क्योंकि यहाँ से पेंट फ्लोट करके यहाँ पे आया होगा, ये पूरा एजेस है। तो ये चीज़ है इसमें, पेंट इवन ऑड परफेक्ट नहीं है। और ये देखो एक प्रॉब्लम ये भी है कि आपको जो लग रहा है ना ये ऐसे लगे हुए हैं, ऐसा कुछ नहीं, ये ऊपर से चिपकाए गए, ये निकल चुका है, ये, ये चीज़ रिफ्लेक्टर, ये सस्पेंशन में ऐसा डिज़ाइन नहीं किया गया इसके लिए पहले से। इसको लगता है कि ऐसे बाद में भूल गया, अरे तो सस्पेंशन में ये भी देना है तो अलग से चिपका देते हैं ऊपर से, ऐसा चीज़ है ये। पानी का प्रेशर पड़ता है, झटका लगता है, निकल जाता है, फिर मैं उठा के अगर लगा देता हूँ, अगर आपसे मिस हो गया तब तो गया, रिफ्लेक्टर नहीं रहेगा एक साइड। और ये जो क्रोम देखते हो ना, ये क्रोम की भाई कोई लाइफ नहीं होती है। क्रोम अगर दो साल तीन साल चल गया तो अच्छी बात है, वरना ये की चीज़ किससे होती है, निकल की क्रोम होती है, पानी लगते लगते ख़राब हो जाएगा, ये काला पड़ जाता है धीरे धीरे। तो ये भी बस ऐसे ही है, जितना अच्छा दिखता है उतना अच्छा है नहीं। और, और क्या बताऊँ मैं इसकी, और थोड़ी सी मुझे ऐसा पर्सनली मुझे ऐसा फील होता है ना कि ये गाड़ी थोड़ी सी आगे से ऐसे बाउंस करती है कांस्टेंट चलाने पे भी, तो ये भी एक मेरे लिए एक इशू है। वो मैंने एजेंसी में बोला तो उन्होंने बोला कि आपकी प्रॉब्लम ये कब से आ रही है, मैंने बोला स्टार्टिंग से आ रही है, तो बोल रहे हैं कि हो सकता है आपको ऐसा लग रहा हो, नई नई गाड़ी में आ रही है, हम इसमें क्या सुधार करेंगे बताइए। तो भैया मैंने बोला चलिए आपकी गाड़ी आपकी कंपनी आप संभालिए, हमें तो चला रहे हैं। उसके बाद और कुछ खास दिक्कत नहीं है, बाकी तो आपको पता ही है इसमें क्या क्या फीचर है। फीचर टैंक आगे दे दिया है, इस तो बूट स्पेस बहुत बड़ा है, यहाँ से लेके यहाँ तक है, तीन लोग आराम से बैठते हैं भाई, कॉलेज जाते हैं तीन लोग आराम से बैठ जाते हैं इसमें। उसके बाद अलॉय व्हील अच्छा है इसका, डायमंड कट अलॉय व्हील दे रखा है, वो भी लुक बहुत इन्हेंस करता है scooty का। और बाकी चीज़ तो बढ़िया है। Mobile charging mobile charging space company वालों ने बहुत सोचा है, लेकिन ऐसा लगता है ना कि इसमें मतलब कंपनी वालों को थोड़ा और ध्यान देना चाहिए अपने प्रोडक्ट पे, स्मूथनेस पे। ये क्या करते हैं ना, फीचर वाला लॉलीपॉप पकड़ाते हैं सबको, फीचर ले लो, ये ले लो, ये ले लो, ये फीचर ले लो, आप मेरी गाड़ी ले लो बस। उसके बाद फिर उनका कुछ नहीं है, रिस्पॉन्सिबिलिटी ख़त्म। चलिए ठीक है, आज की वीडियो में इतना ही। मिलते हैं फिर अगले किसी वीडियो में, कुछ मौका अगर आप देंगे तो हम आगे फिर मिलेंगे आपसे।